प्यार नमस्ते गोड इबनिंग साम का प्यार भरा नमस्कार कैसे हैं आप लोग ठीक हैं जारकंड की भूमी से प्रणाम प्रणाम भाई लोग को चलिए गौतम राना लव यू टो लव यू अवजेत लव यू टो आप सभी लोगों को देखे हैं मेरे भाई पिछले क्लास में हम लोग सेल डिबीजन यानि कोसिका विभादन जो टॉपिक अभी आप देख रहे हैं ये सेल डिबीजन यानि कोसिका विभादन के बारे में ही हम लोग पढ़े थे और कोसिका विभादन के बारे में जो पिछले क्रास में हम लोग study किये थे, उसमें हम आपको और सुत्री विभाजन के बारे में, समसुत्री विभाजन के बारे में, और अर्ध सुत्री विभाजन के बारे में, इस तीनों के बारे में हम काफी details में पर लिये थे, last में थोरा सा लगता बच गया था, वो था meiosis division यह अर्ध सुत्री भी भाजन जो है उसको हम लोग दो भागों में बाटे थे जैसा कि याद होगा तुमको पिछला चलते हैं हम लोग वहीं पर जहां लास्ट में थे एकदम गौर करना तो लास्ट में ये भी तो हम लोग परही लिये थे याद होगा कि जब हम लोग लास्ट कलास कर रहे थे तो लास्ट में हम इस फीगर के बारे में आपको समझा रहे थे इस फीगर में हम आपको बताए थे कि यहाँ पर जो ये आठ फीगर देख रहे हैं ये मियोसिस फस्ट का है चुकि मियोसिस फर्स्ट और मियोसिस सकेंड यानि मियोसिस डिवीजन यानि अर्ध सुत्री विभाजन जो है उसको दो भागों में बाटा गया था थोरा से रिमेंडर कीजिए थोरा से अपने आपको पिछे ले चलिए अर्ध सुत्री विभाजन जो है मेरे भाई उस अर्ध अर्ध सुत्री विभाजन को हम लोग दो भागों में बाते थे अर्ध सुत्री विभाजन को कितने भागों में बाता गया था तो अर्ध सुत्री विभाजन जो है मेरे भाई इस अर्ध सुत्री विभाजन को दो भागों में बाता गया था शाइद आपको ये दोनों नाम याद होगा एक का नम बोले थिया अर्धसुत्री विभाजन परथम और दूसरा था अर्धसुत्री विभाजन सेकेंड यहीं एक मियोसिस फ serst था और दूसरा क्या था? मियोसिस सकेंड था अब उसमें भी हम लोग क्या किये थे? किया गया था ये आपका प्रोफेज 1 ये कौन सा हिस्सा है मेरे भाई तो ये जो आपका हिस्सा है ये आपका प्रोफेज 1 है और इस प्रोफेज 1 को क्या किया गया पांच भागों में डिभाइड किया कौन-कौन लेप्टोटीन जाइगोटीन पैकीटीन डिपलोटीन और डा मेटा फेजवन के बारे में, एना फेजवन के बारे में, तेलो फेजवन के बारे में, और सब का क्या वर्क है, ये पिछले क्लास में हम लोग पर लिये थे, अभी हम लोग परने जा रहे हैं, मियोसिस सकेंड के बारे में, अभी हम लोग किसके बारे में परेंगे, तो अभी ह जो हम लोग इसके बाद परहेंगे मियोसिस सकेंड के बारे में उस मियोसिस सकेंड को भी क्या किया गया चार भागों में बाता गया कौन-कौन तो सबका नम याद कीजिएगा प्रो फेज टू प्रो फेज टू दूसरा मेटा फेज टू मेटा फेज टू तीसरा एना फेज टू और चौथा टेलो फेज टू हम आपसे उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों को याद हो गया होगा कि प्रोफेज टू मियोसिस टू इस मियोसिस टू को भी क्या किया गया चार भागों में बाता गया आज इसी चारों के बारे में परना है प्रोफेज टू के बारे में मेटाफेज टू के बारे में एनाफेज टू के बारे में और टेलोफेज 2 के बारे में यहनि मियोसी सेकेंड को कितने भागों में बाटा गया चार भागों में बाटा गया कौन-कौन जल्दी कॉमेंट करके बताओ प्रोफेज 2, मेटाफेज 2, एनाफेज 2, टेलोफेज 2 केलियर हो गया तो कितने भागों में बाटा गया तो आपका जो MYOSIS 2 है इसको भी 4 भागों में बाटा गया प्रोफेज 2, मेटाफेज 2, अनाफेज 2, टेलोफेज 2 अब क्या करेंगे अब हम लोग पार्टी कूलर सब के बारे में study करेंगे कि प्रोफेज 2 क्या है मेटाफेज 2 क्या है तो यहाँ पर मियोसी सेकेंड के बारे में आप देख रहे होंगे कि मियोसी सेकेंड को भी क्या किया गया इन चार भागों में बाट दिया गया कौन-कौन प्रोफेज 2 मेटाफेज 2 एनाफेज 2 और टेलोफेज तु थर का द्रब का भी विभादन होता है एक दम धीर धीरे चलिए बिल्कुल धीर धीर परहा रहे हैं लेकिन जल्दी जल्दी नाम याद करे को कॉमेंट करो संजु सर्मा यह भी चार नाम बताए कौन-कौन प्रोफेज 2 मेटाफेज 2 एनाफेज 2 टेलोफेज 2 यह सब किसका हो गया मियोसिस सकेंड का हरेंदर होस्पीटल से क्लास कर रहे हैं वाह चले बहुत अच्छी बात है यह मेहनत तुमारी रंग लाएगी जो जिसने जिसने मेहनत अभी कर रहा है उन सब को नोकरी पक्का है इस बार 2021 के लास्ट में 22 के फुरू में जदी एकजाम होकर रिजल कहीं न कहीं चला पक्का तुम लोगों को जो है नोकरी हो जाएगा एकदम चिंता तुम लोगों को नए करना है खगरिया की धरती से प्रनाम दिलखुश चोरसिया चलिए पटना की धरती से आप सभी लोगों का प्रनाम बहुत बहुत अच्छी बात है आप लोगों को समझने में लेकिन हां जो लरका या जो एस्टुएंट्स या जो लरकी एक बार घर से पढ़के आया है सेल डिविजन उसको प्रॉब्लिम नहीं होता जो कभी पढ़बे ने करता है समझे अभी जो क्लास से घंटा किया फिर अगला दिन तीने बज़े जाके उनलाइन आएगा इस बीच में किताब का स्टडी नहीं करेगा तो चेला पढ़ना तुम ही कुन है इसलिए तुम एसके जा समन विज्ञान जदी नहीं खरदा है तो उसको खरीज लो खरदा है तो डेली पढ़ो क्योंकि बज़पन से कभी तुम लोग बायलो जी नहीं पढ़ा होगा क्या कि नमादसमाम बूझ नहीं आता था कि बायलो जी पढ़ना है उसमें से मातर 2% लरका पढ़ा होगा नमादसमाम बायलो जी इंटर में कोई मैथ ले लिया कोई कॉमर्स ले लिया कोई आर्स ले ल दोस्ता है चाहे तो मैं ससी का एकडाम दो गुर्वडी का एकडाम दो के एंटीफिसी का एकडाम दो बाइलो जी से ही मैक्सिमम सवाल रहते हैं इसलिए मेरे भाई मेरे दोस्ता एक बार घर से जरूर पढ़के आया करो ताकि तुमको समझने में कोई दिकत ना हो के लिए चल पट पट घुसता जाएगा सेल भी आराम से घुस गया इंटोडक्शन भी घुस गया इस सेल डिविजन थोरा सा टप टॉपिक है दर्द करवे करेगा अहां एकडम थोरा सा दर्द होगा लेकिन हां यह है कि जखते हैं नपाल के बोडरो परसेलर का पढ़ रहा है सर आप त हम समझ रहे हैं कि 98% बच्चे को परशन नहीं है एक 2% बच्चा जो साफे बाइलो अच पर हाए कभी और ना पढ़ के आता है या मेरे परण एक बाद घर पे डाके भी नहीं पढ़ता है उसको परशन एक 2% को होगा बाद बकी को कही दिकत नहीं है फिर भी प्रियास करते ह हम देखते हैं एक चीज को पांच बार छो बार रिपीट कर बाते हैं, दुराते हैं, तीराते हैं, इसलिए हैं कि तुरा याद हो जाए, तुम घर पे दाके भी एक बार पढ़ हो, चले कि इसा पटना सिफ्ट हो गए, अच्छी बात है, बढ़ियां कि ये पटना आगे चले, आप याद करबा देते हैं, चले बिल्कुल याद करबा देते हैं, चले मेरा प्रियास रहाता है कि सभी बच्चों को याद हो जाए, एक भी बच्चा है सा नई बच्चे जिसको नई याद हो, तो आप लोग भी थुरा प्रियास करना परेगा कि याद हम कर लें, तो ये मियोसी सेकेंड होता क्या है तो बतेबे किये कि इसमें किंद्रक के बिभादन के साथ-साथ किंद्रक के अंदर जो द्रब भरा रहता है या कोसी का के अंदर जो द्रब भरा रहता है जिसको आप कोसी का द्रब कहते हैं उस कोसी का द्रब का भी क्या होता है बिभाजन होता है यानि इसमें केंदरक के बिभाजन के साथ साथ इसमें कोसी का द्रब का भी बिभाजन होता है क्योंकि इसमें एक जाम में कोशन पुछा दाता है कि मियोसिस सेकेंड क्या है तो मियोसिस सेकेंड जो है कोसी का बिभाजन का यह एक प्रकार है जिसमें क्या होता है केंद्रक विभादन के साथ कोशिका द्रब का भी विभादन होता है और इस प्रकार क्या होता है उस कोशिका द्रब विभादन के फ्लस रोप दो पुत्री कोशिका का भी निर्मान होता है यानि मियोसिस सकेंड में भी दो पुत्री कोशिका का निर्मान ह इसमें भी केंद्रक का विभाजन होता है इसमें भी कोशिका द्रब का विभाजन होता है अर्थात कोशिका में पुना विभाजन सुरू हो जाता है इस विभाजन को मियोसिस सकेंड काते हैं अब इसमें चारगो पार्ट्स है इसका प्रोफेज 2, मेटाफेज 2, एनाफेज 2 और टेलोफेज 2, अब आपको बारी-बारी से जानना है, कि सर ये प्रोफेज 2 होता क्या है, या इसका काम क्या है, तो एकदम ध्यान से समझिएगा, प्रोफेज 2 जो है, ये कोशी का विभाजन में, जो अर्धसुत्री विभाजन है, ये अर्धसुत्री विभाजन का पहला प्रोफेज टू, मेटाफेज टू, एनफेज टू, टेलोफेज टू, उसका प्रारंभिक अबस्था है, प्रारंभिक फेज है, प्रोफेज टू, इसमें दो चीज होता है, पहला चीज क्या, कि इसमें केंद्रक जिल्ली और केंद्री का गायब हो जाता है, क्योंकि एक्जाम आप क्या बोलिएगा प्रोफेज 2 में केंद्रक जिल्ली और केंद्रिका ये दोनों क्या हो जाती है गाइब हो जाती है केंद्रक जिल्ली और केंद्रिका खतम हो जाती है इतना ही नहीं इसमें क्रोमेटीर की जो धागा है वो सिकुरकर छोटा हो जाता है और मोटे होने लगत जाता है इसके अलावे इसमें जो एस्पाइडल फाइबर है तुर्क धागा pseudo है उस तुर्क धागे का चला जाता है चली किलियर हो गया कोश्चन कब सही करवाईएगा गुरू जी हमको भी असिरबाद दिजिए कि इस बार हो जाए सभी लोगों को मेरा असिरबाद है एकदम हो जाएगा विकास ब्रमा आगे से पढ़ा रहे हैं और पीछे से भूला रहे हैं तो पीछे से इसलिए चला भूलता है चुकि याद करना और भूलना मनुस्त का नेचर है इसको बहुत बरी बात ने है कि तुम पीछे बाला भूल रहा है भूलना अच्छी बात है तब तो आगे वाला तुमको याद होगा और यदि मानली यदि पीछे वाला भूला रहा है तो वो अधिक दिन तक ऐसे याद रहेगा एकजाम तक ऐसे याद रहेगा इसके लिए ही तो बोलते हैं किताब का रिविजन करो मेरे बाबू, मेरे सोना, मेरे सुगा कि पीछे जो हम परहा देते हैं उसका रिविजन किया करो आगे भी परहा करो फिर पीछे वाला रिविजन किया करो तब तो याद रहेगा इसके आलाब एक कोश्चन डिस्कसन भी किया करो और कल आज ये टॉपिक तुमारा सेल डिविजन खतम हो रहा है कल जो तुमारा क्लास होगा कल इंटोड़क्शन टॉपिक का कोश्चन डिस्कसन होगा कल आप लोग जो बिल्कुल क्लास लाइब नहीं कर पाते हैं उससमझे बहुत बड़ी गलती करते हैं कल से वो आओ और पहला टॉपिक जो इंटोड़क्शन पर आए थे कल भी उसका कोश्चन डिसकसन होगा परसु भी होगा, तरसु भी होगा यः समझ गए अब तीनो टॉपिक का पहले हम कोश्चन डिसकसन आपका करवा देंगे उसके बाद फिर हम लोग आगे बरहेंगे इसलिए एकदम टेंसन ने लेना मेरे भाई कल question discussion पहले टोपी का कर लो फिर सनी बार को cell division का हो जाएगा और ये cell का हो जाएगा और अभी बार को cell division का हो जाएगा याँ अभी तक जो भी हम आपको परहाएं सारा का question discussion कल से start हो जाएगा इसलिए एकदम आप जितना थियोरी पर आए उसका बरियां से revision कर लिजिए question discussion के बग question discussion में आ जाईएगा clear? चलिए तो ये clear हो गया कि इसमें तुर्क दागे का निर्वान भी शुरू हो जाता है और एक एक सेंट्रिवाल दोनों धुरूबों की और क्या करता है चला दाता है ये किसका काम हो गया? तो ये work हो गया प्रोफेज 2 का clear? आप देखो अगला तुमारा क्या है? मेटाफेज 2 है कहिएगा सर मेटाफेज 2 में क्या हो जाता है मेटाफेज 2 जो है इसमें एस्पाइडल फाइबर की निर्मान की प्रकिरिया पूर्ण हो जाती है प्रोफेज 2 में क्या हुआ था? एस्पाइडल फाइबर का निर्मान स्टार्ट हुआ था गौर करो वहाँ पर क्या हुआ था? Spidal Fiber जो है उसका निर्मान की प्रकिरिया शुरू हुआ था मेटाफेज 2 में क्या हो गया कि Spidal Fiber के निर्मान की प्रकिरिया पुर्ण हो गया और इसमें क्रोमोजोम जो है वो Centromayer द्वारा Spidal Fiber के बीच में जाकर जूर जाता है यहाँ पर दो काम हो गया कौन-कौन एक तुर्क धागे का निर्मान की प्रकिरिया पुर्ण हो गया और दूसरा काम क्या हो गया क्रोमोजोम जो है वो Centromayer के द्वारा Spidal Fiber के बीच में जाकर जूर जाता है वो Spidal Fiber के बीच में जाकर क्या हो गया जूर गया कौन Metaphage 2 तो Pro Phase 2 का भी काम समझ गया Metaphage 2 का भी काम समझ क्लियर चलिए गनेश कुमार जहासर के प्रोसी है बहुत अच्छी बात है Low fare in आब सम्पूर, और आपका तविटात ठीक है संर मेरा तब अगदम ठीक है तब तो इतनी बार हम बोल रहे हैं nawr गया है क्लियर म efficient चलो ज्यान दो तो यह दो की लिए हो गया प्रोफेज टू, मेटाफेज टू के लिए रो गया अब देखिए एनाफेज टू में क्या होता है कि इसमें सेंट्रो मेर जो होता है उसका बिभाजन हो जाता है यहनि इसमें सेंट्रो मेर आगे हम तुमको फिगर में दिखाएंगे अभी हम लोग थोरी समझा देते हैं आगे तुमको figure में दिखाएंगे कि a-nope page two जो है दिखाएंगी देते हैं तुमको ओऊओओओओओओओ शोरी, शोरी एक में चला आगे हम तुमको दिखाँ देंगे कि इसमें देखो क्या है देखो तुम्हारे सामने फिगर दिख रहा है देखो प्रोफेज 2 में क्या बता है प्रोफेज 2 में बता है कि इसमें केंद्रक जिल्ली जो है और केंद्रिका गायब हो जाती है इसमें एस्पैरल फाइबर का अंदिर्मान शुरू होता है मेटाफेज 2 में क्या बता है इसमें एस्प यहां पर तुमको दिख रहा होगा अब यह दीर दीर पतला हो रहा है और जब लास्ट में टेलोफेज 2 में जाएगा तो दोनों असपस टूप से क्या होगा एक दूसरी से अलग हो जाएगा अलग-अलग केंडर जिल्ली बनेगा अलग-अलग कोशी का द्रब बनेगा यह अल यह किस में होगा अमेरे फाय तो यह तेलोफेज 2 में होगा तो यह फिगर से भी असपस्ट है और यहाँ पड़ थ्योरी में तुम देख भी रहा है कि एनाफेज 2 में क्या होता है और यह सेंट्रो मेर बिभादन सुरू हो जाए जिसके फ़लासरूप क्रोमोजोम दोनों क् एनाफेज 2 में क्या होता है कि सेंट्रो मेर का विभाजन हो जाता है जिसके फलस्रूप क्रोमोजोम क्या होता है कि दोनों क्रोमेटीड एक दूसरे से अलग हो जाता है तथा दोनों धुरूबों की ओर चला जाता है यह एक दूसरे से अलग भी हो जाता है और दोनों धुरू तेलोफेज 2 है अब कहेगा सर ये तेलोफेज 2 में क्या होता है तो इसमें दोनों धुरूबों की योर उसमें दोनों धुरूब में बटा अब इसमें क्या होगा कि दोनों धुरूब बिल्कुल अलग-अलग हो जाएगा और दोनों धुरूबों में अलग-अलग केंद्रक ज जिल्ली का निर्मान हुआ है, दोनों का केंद्रक जिल्ली भी अलग है, और दोनों का केंद्रक जिल्ली भी अलग होगा, और दोनों का केंद्रक जिल्ली भी अलग होगा, यह कोण फेज में संभव होता है, तो असपस्ट हो गया, यह तेलो फेज 2 में संभव होता है, कि केंद कंदृका काइन दिरमान अलोग हो गया और क्येद्र बीभादन के भाद के बाद कोशिका द्रब्बी हो जाए गया इस परकार क्या हो गया एक मात्री कोशिका में चार पुत्री कोशिका का अंदिर्मान हो गया और गुंद्शुत्रों की संख्या मात्री कोशिका में उपस्ति क्रोमजों की संख्या का क्या होता है आधा हो जाता है यहाँ पर तुम देख रहा होगा एक, दो, तीन और चार इस तरह से चार पुत्री कोशी का कंद्रमान किस में हो गया आपका तेलो फेज 2 में हो गया कि एक मात्री कोशी का विभादित होकर चार पुत्री कोशी का कंद्रमान कर दिया इस चन्द सब्दों के साथ आपका ये टॉपिक जो है ये खतम हो गया यानि अभी जो हम लोग टॉपिक पर रहेते कोशिकावी भादन ये कोशिकावी भादन चेप्टर खतम हो जाता है आप पीछे से थोड़ा हम प्रयास करते हैं इसका रिबीजन कर बादन चलिए मेरे भाई एकदम ध्यान से फिर से सुनिएगा हम थोड़ा डिबीजन कर बादेते हैं अभी हम लोग कोशिकावी भादन में तीन तरह की भिभादन को परे एक और सुत्री भिभादन, दूसरा सम्सुत्री भिभादन और तीसरा अर्ध सुत्री भिभादन इसका एक roughly figure हम आपको तयार कर देते हैं एकदम board पर ध्यान से देखिएगा एक all over हम revision पुरी topic का हम आपको करवा देते हैं एकदम गौर से समझिएगा इस topic का नाम क्या था? कोशिका विभाजन कोशिका विभाजन किलियर हो गया इस topic का नाम मेरे भाई क्या था? तो इस topic का नाम था कोशिका विभाजन एकदम आराम से देखिए अब देखिए इस कोशिका विभाजन को क्या किया गया? एक मिट इस कोशिका विभाजन को दो भागों में बाटा गया ने कोशिका विभाजन को तीन भागों में बाटा गया किलियर कोशिका विभाजन को कितने भागों में बाटा गया कोशिका विभाजन को तीन भागों में बाटा गया आप लोग अराम से तीनों का नाम बताईए क्योंकि इस तिनों का नाम हम आपको बता चुके हैं कोशिका विभाजन को कितने भागों में बाटा गया तो कोशिका विभाजन को तिन भागों में बाटा गया एक का नाम हो गया और सुत्री विभाजन दूसरे का नाम हो गया समसुत्री विभाजन और तीसरे का नाम हो गया अर्ध सुत्री विभाजन क्लियर हो गया सेल डिविजन तीनों परकार का याद हो गया एकदम सबका हम पुरा एक बार रफल डिविजन करवा देते हैं चले सबी लोगों को याद हो गया कि सेल डिपीजन को लोग तीन भागों में बाते थे और सुत्री विवादन, समसुत्री विवादन, अर्ध सुत्री विवादन किलियर अब हम लोग क्या किये थे चले तिनों का नाम याद हो गया अब देखो मेरे भाई ये जो समसुत्री विभादन था इस समसुत्री विभादन को दो भागों में बाटा गया था कौन-कौन तो एक था कैरियोग किनोसिस और दूसरा का नाम था साइटो किनोसिस किलियर समसुत्री विभादन को कितने भागों में बाता गया तो समसुत्री विभादन को दो भागों में बाता गया कौन-कौन तो एक हो गया केरियो किनोसिस और दूसरा हो गया साइटो किनोसिस अब देखिए क्या हुआ कि आपका जो ये केरियो किनोसिस है मेरे भाई ध्यान से देखिएगा समसुत्री विभाजन को कितने भागों में बाते दो भागों में एक केरियो किनोसिस और दूसरा क्या हो गया साइटो किनोसिस अब देखो क्या हुआ कि ये जो आपका केरियो किनोसिस था इसको पंच भागों में बाटा गया कौन-कौन एक हो गया इंटर फेज दूसरा हो गया मेटा फेज ये प्रो फेज तीसरा हो गया मेटा फेज चौथा हो गया इंटर फेज पांचमा हो गया टेलो फेज किलियर हो गया कितने भागों में बाटा गया केरियो किनेसिस सेटो किनेसिस किलियर हो गया अब आपने देखा केरियो किनेसिस को इन पांच भागों में डिभाइड किया गया कोई confusion आपको नही, सैटो किनेसिस का कोई division नहीं था, उसके बाद क्या हुआ, आपका जो यह था, यह अर्ध सुत्री विभाजन, इस अर्ध सुत्री विभाजन को क्या किया गया, इस अर्ध सुत्री विभाजन को दो भागों में बाटा गया, कितनी भागों में, अर्ध सुत ऐना मियोसिस डिविजन है पेवा क्वेटेंघे हैं याद रखेगा एक देखो गया प्रोफेज 2 ये 1, प्रोफेज 1, मेटाफेज 1, एनाफेज 1 और टेलोफेज 1 उसी तरह से आपका जो मियोसी सकेंड है इसको भी चार भागों में बाता गया कौन-कौन प्रोफेज 2, मेटाफेज 2, एनाफेज 2, टेलोफेज 2 कितने भागों में बाता गया तो फिर ये चार भागों में चार भागों में चलिए पिछे वला वीडियो नहीं चल रहा है चलना तो चाहिए मेरे भाई तो अब ही आपने क्या देखा कि हम पूरी इस टॉपिक का एक सोट रिविजन हम आपको करा दिये और वो आपके सामने है एक बार फिर हम आपको सब दिखा देते हैं देखो रहे मेरे भाई सब लोगों को दिख रहा है एकदम आराम से फिर से एक बार हम दिखा देते देख लो ये जो कोस्तिका बिभादन हम लोग पर रहे थे इस कोस्तिका बिभादन को क्या किया गया सबसे पहले तीन भागों में बाटा गया और सुत्री विवाजन, समसुत्री विवाजन, अर्ध सुत्री विवाजन फिर समसुत्री विवाजन को दो भागों में बाटा गया केरियो किनेसिस, साइटो किनेसिस फिर केरियो किनेसिस को पाँच भागों में बाटा गया, कौन-कौन, इंटर फेज, प्रो फेज, मेटा फेज, एना फेज, टेलो फेज, फिर क्या किया गया, केरियो किनेसिस को नहीं बाटा गया, फिर आपका जो अर्ध सुत्री विवाजन था, इसको दो भागों में बाटा कौन-कौन प्रोफेज 1, मेटाफेज 1, एनफेज 1, टेलोफेज 1 फिर प्रोसे यह मी उसे सेकेंड को चार भागों में प्रोफेज 2, मेटाफेज 2, एनफेज 2 और टेलोफेज 2 इतने भागों में इस सेल डिविजन को बांटा गया थोड़ा सा टप तो जरूर था लेकिन मैंने असाम तरीका से समधने का प्रयास किया अब आपके का काम बचा कि घर पे जाके पुनह एक बार सेल डिविजन पूरी वीडियो को जरूर देखिए और आपके पास इसके जा समन भिज्यान होगा तो सेल डिविजन को एक बार बढ़ियां से पर लीजिएगा इसका सारा कोस्टन आप से बन जाएगा बची बात की सर ये टॉपिक खतम हो गया तो सर कल का क्या काम होगा तो कल जो है हम आपको बताएंगे जो पहला टॉपिक इंटोडक्शन आफ बायलोजी था उसका कोस्टन डिसकसन कल होगा इसलिए आप सभी लोग जो कोस्टन डिसकसन कर लिए किसी बैच में वो भी आजो नहीं किये वो भी कल आप सभी लोग लाइब आईएगा और इसका कोस्टन कर दीजिएगा बिल्कुल तो कल हम पहले इंटोडक्शन आफ बायलोजी पहला चैप्टर का कोस्टन डिसकसन कर वाएगे विधी कल हुआ थुआ नहीं तीर परसों भी कर वाएगे तरसों भी कर वाएगे इन्हीं कल से लगातार सुक्रबार सनिबार और रभीबार ये तीन दिन आपका question discussion चलेगा कल परसों और तरसों ये तीन दिन आपका question discussion चलेगा इसलिए आप question discussion के time में जरूर आप live आएंगे क्लियर कोई confusion हाँ question discussion में time आपका नीचे उपर हो सकता है सनी बार और रवी बार को हो सकता है हम आपका एक बज़े ही क्लास ले ले लेकिन कल आपका क्लास साम में तीन बज़े ही रहेगा कल कोशन डिस्कसन आपका होगा सनी बार और रवी बार को आपका क्लासे जो है वो एक बज़े से होगा सनी बार और रभी बार को आपका क्लास कितने बज़े से होगा एक बज़े से होगा सनी बार को सेल का कोशन डिसकसन होगा और ज़़ी सनी बार को खतम हो जाएगा सेल तो हो जाएगा ने तो रभी बार को सेल और सेल डिबिजन दोनों किलियर हो जाएगा किलियर तो सनी बार और अभी बार आपका question discussion एक बज़े से होगा अब Monday to Friday आपका class तीन बज़े से होगा ज्यारन दखिएगा Monday to Friday तीन बज़े से class होगा